Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी के एसएसटी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूँ आप सभी के लिए class 9th स्टूडेंट्स के लिए सामाजिक विज्ञान में अर्थशास्त्र यानी कि economics का चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है निर्धनता एक चुनौती, और आज के टॉपिक का नाम है वैश्विक निर्धनता परिचय, यानी कि विश्व में गरीबी हम कैसे देख सकते हैं, यानी कि विश्व के अलग-अलग देशों में गरीबी कितनी विद्यमान है। ऑल राइट, चलिए तो सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ mb board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को भी कवर कराया जाता है। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेज हैं जैसे कि वैदिक maths, crash course, spoken English, और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, उन पर भी आपको ध्यान देना है, वो सारे भी आप एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल राइट, चलिए, हाँ एक बात और, अगर आपको ये बुक्स री नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी गई है, वहां जाइए और सारी जानकारी प्राप्त कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। वैश्विक निर्धनता परिचय, विश्व में गरीबी की अब हम बात करेंगे। तो अगर हम पूरी दुनिया में गरीबी की बात करें, यानी कि वैश्विक निर्धनता की बात करें, तो वैश्विक निर्धनता में गिरावट आई है, लेकिन इसमें क्षेत्रीय भिन्नताएं पाई जाती हैं, यानी कि इस पूरे विश्व में गरीबी में गिरावट नहीं आई है, सिर्फ कुछ क्षेत्रों में आई है, क्षेत्रीय भिन्नता पाई जाती है, यानी कि किसी क्षेत्र में गरीबी कम हुई है तो किसी क्षेत्र में गरीबी कम नहीं हुई है। फिर क्या बात कही गई है? तीव्र आर्थिक प्रगति और मानव संसाधन विकास में वृहत निवेश के कारण। क्या कहा गया है? तीव्र आर्थिक प्रगति यानी तेजी से जो आर्थिक प्रगति हो रही है और मानव संसाधन में जो निवेश किया जा रहा है, इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है, मानव संसाधन में निवेश यानी कि मानव संसाधन विकास में निवेश, यानी कि शिक्षा और स्वास्थ्य में निवेश की हम बात करें। और यहाँ पर बात हो रही है चीन की और दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों की, कि चीन और दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों ने क्या किया है, तीव्र आर्थिक प्रगति करी है और सबसे ज्यादा शिक्षा और स्वास्थ्य पर पैसा खर्च किया है, जिसके कारण चीन और दक्षिण एशियाई देशों में, दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों में निर्धनता यानी कि गरीबी में विशेष कमी आई है।
ये बात हो गई चीन और दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों की। फिर दक्षिण एशिया के देशों की हम बात करें, जैसे कि कौन-कौन से हो सकते हैं, भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश और भूटान। ये सब कहाँ के देश हैं? दक्षिण एशिया के देश हैं, ठीक है। तो इनमें निर्धनता की संख्या में गिरावट इतनी ही तीव्र रही है और 2005 में 34% से गिरकर 2013 में 16.2% हो गई है। कितनी? 34 से सीधी कहाँ पहुंच गई? 16.2। क्लियर है, यानी कि आधी गरीबी लगभग कम हो गई है। तो ये बात हो गई दक्षिण पूर्वी एशियाई देश और दक्षिण एशियाई देशों की। फिर फिर बताया गया है कि निर्धनों के प्रतिशत में गिरावट के साथ ही जैसे जैसे गरीबी में प्रतिशत कम हुआ, निर्धनों की संख्या में भी कमी आई। अब सीधी सी बात है, जब गरीबी कम होगी तो गरीब लोगों की संख्या में कमी आएगी। जो 2005 में थी 510.4 मिलियन, तो घटकर 2013 में हो गई 274.5 मिलियन रह गई है। फिर हम बात करें रूस की, रूस जैसे समाजवादी देश, जहां पहले समाजवादी शासन व्यवस्था चलती थी, तो रूस जैसे समाजवादी देशों में भी निर्धनता पुनः व्याप्त हो गई। निर्धनता यहाँ फिर से आ गई, जहां पहले आधिकारिक रूप से निर्धनता नहीं थी। यानी कि जहां पहले जिन कंट्रीज में गरीबी थी उनमें धीरे-धीरे हम कमी देख रहे हैं। जैसे कि दक्षिण पूर्वी एशियाई देश और दक्षिण एशियाई देशों में गरीबी कम हुई है, आधी कम हो गई, 50% कम हो गई। लेकिन जो समाजवादी देश हैं जैसे कि रूस, पहले यहाँ गरीबी नहीं थी, लेकिन अब धीरे-धीरे गरीबी यहाँ देखने को मिलती है। फिर बताया गया है संयुक्त राष्ट्र के नए सतत विकास के लक्ष्य को। भाई संयुक्त राष्ट्र ने क्या कहा है कि हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को पाना है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या होता है, कोई बताएगा? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या होता है? सतत विकास, सतत विकास बता दें सबसे पहले तो, क्योंकि गोल तो एक लंबी बात हो जाती है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल यानी कि एसडीजी, जिसमें 17 लक्ष्य शामिल हैं, 17 गोल शामिल हैं। वो बात अपन बाद में करेंगे, फिर कभी करेंगे। अभी आप मुझे बता दें कि सतत विकास किसे कहा जाता है, बताओ भाई जल्दी से। सतत विकास किसे कहा जाता है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट किसे कहा जाता है? तो सतत विकास उसे कहा जाता है कि हम हमारे संसाधनों का प्रयोग इस तरीके से करें कि वर्तमान में उचित तरीके से प्रयोग करते हुए भविष्य के लिए भी हम उन संसाधनों को बचा सकें। तो संयुक्त राष्ट्र ने सतत विकास के लक्ष्य को निर्धारित किया है कि 2030 तक हमें ये लक्ष्य प्राप्त करना है और सभी प्रकार की गरीबी को सतत विकास के जरिए खत्म करना है।
ठीक है, क्लियर है यहाँ तक की बात। फिर देखो कई सारे देशों के नाम यहाँ पर दिए हैं, जैसे कि नाइजीरिया, बांग्लादेश, भारत, पाकिस्तान, चीन, ब्राजील, इंडोनेशिया और श्रीलंका। इन देशों के एग्जाम्पल आपको दिए हैं और इन देशों में कुछ संख्या दी है। संख्या किस प्रकार की है कि प्रतिदिन इन देशों में 1.9 डॉलर से कम पाने वालों की संख्या कितनी है, यानी कि जो व्यक्ति 1.9 डॉलर से कम पाते हैं, कम आय जिनकी प्राप्त होती है प्रतिदिन की, वो गरीबी में आते हैं, गरीबी रेखा से नीचे आते हैं। तो नाइजीरिया की बात करी गई है 39.1 है, फिर बांग्लादेश में 14.3 है, भारत में 22.5 है, पाकिस्तान में 4.4 है, चीन में 0.5 है, ब्राजील में जीरो फोर पॉइंट सिक्स है, इंडोनेशिया में 2.7% है और श्रीलंका में 0.9% है। अलग-अलग देशों में प्रतिशत में लोगों की संख्या जो हर रोज 1.9 डॉलर से कम पाते हैं। और ये आंकड़े किसने दिए हैं? ये आंकड़े विश्व बैंक यानी कि वर्ल्ड बैंक ने दिए हैं। इसके द्वारा हमें क्या पता चलता है? विभिन्न देशों के मध्य गरीबी की तुलना पता चलती है कि किस देश में ज्यादा है, किस देश में कम है। जिस देश में ज्यादा लोग होंगे 1.9 डॉलर से कम पाने वाले प्रतिदिन के हिसाब से, वहां गरीबी ज्यादा होगी। जहां कम होंगे वहां गरीबी कम होगी। जैसे यहाँ पर 0.9 है, यानी कि श्रीलंका में कम है और नाइजीरिया में बहुत ज्यादा है, 39.1 है, यानी कि यहाँ गरीब ज्यादा है। ठीक, चलिए अब एक और आपको दिया गया है, एक और चार्ट आपको <coughs> दिया गया है, विश्व बैंक के आंकड़े 2019 के आंकड़े दिए गए हैं। ठीक है, अब इसमें क्या बताया गया है, यहाँ पर दिखाया गया है आपको प्रतिशत, यहाँ पर आपको दिखाया गया है प्रतिशत और यहाँ पर आपको वर्ष दिखाया गया है, कब से कब तक का, 2005, 10, 13, 15 और 19। फिर यहाँ पर कलर, अलग-अलग कलर की रेखाएं आपको दिखाई दे रही हैं जो अलग-अलग देशों के समूह को दर्शाती हैं। जैसे दक्षिण एशियाई देशों को जो है, अ, नीले रंग की रेखा से, किस प्रकार का नीला है ये, कुछ, अ, इस तरीके का नीला है क्या ये? हाँ जी, लगभग इस तरीके का नीला है, लगभग हम कह सकते हैं। ठीक है, ये नीला कलर ले लेते हैं, ये मैच करेगा क्या? ठीक है, काफी हद तक मैच कर रहा है। तो दक्षिण एशियाई देशों को कुछ इस तरीके से दर्शाया गया है, लैटिन अमेरिका को पर्पल कलर से दर्शाया गया है, फिर सब सहारा अफ्रीका को ग्रीन कलर से, पूर्व एशिया एवं प्रशांत को रेड कलर से और चीन को ब्लू कलर से दर्शाया गया है। ठीक है, तो अब देखें दक्षिण एशियाई देशों से चालू करें क्या अपन, या चीन से चालू करें, ठीक है। तो गरीबी के आंकड़े जो हैं धीरे धीरे कम होते कैसे दिखाई दे रहे हैं, ये बात देखनी है। तो देखें यहाँ पर जैसे हम चीन से शुरुआत करते हैं, नीचे से शुरुआत करते हैं और हम लेते हैं नीला कलर। ये देखें, ये चीन की बात सबसे पहले हम कर रहे हैं, चीन। तो चीन में 2005 की जब हम बात करते हैं तो 20 प्रतिशत लोग गरीबी का शिकार थे, ठीक है। फिर उसके बाद जब 2010 का दौर आया तो लगभग लगभग हम कह सकते हैं कि सत्रह अठारह परसेंट लोग गरीब थे। फिर 2013 की बात करें, 2013 की जब हम बात करते हैं तो ये पाँच प्रतिशत के लगभग आंकड़ा पहुंच जाता है, यानी कि नीचे गिर रहा है आंकड़ा, गरीबी कम हो रही है। 2015 की जब हम बात करते हैं तो जीरो पॉइंट कुछ में आ जाता है और 2019 में यहाँ पर हमें गरीबी एकदम ही नहीं दिखाई देती है, ठीक। ये आंकड़े किसके हो गए? चीन के हो गए। अब हम कहाँ चलेंगे? पूर्वी एशियाई और प्रशांत देशों की तरफ चलेंगे, जिनको लाल रंग की रेखा से बताया गया है। ये देखें, यहाँ पर लगभग उनतालीस प्रतिशत थी, फिर 10 में थोड़ी और कम हुई तो 20 के आसपास आ गई, फिर और कम हुई तो ये जो है आपकी 10 से थोड़ी कम 8 या 9 प्रतिशत के आसपास आ गई, 2015 में और कम हो गई, 2019 में और हो गई। फिर सब सहारा अफ्रीकाई देशों की हम बात करें तो यहाँ पर देखें <laughs> 2005 में अफ्रीकी देशों में हमें ज़्यादा दिखाई दे रही है। ये देखें लगभग पचासी प्रतिशत, पचासी से भी ऊपर नब्बे प्रतिशत के आसपास देखी जा सकती है, ठीक। फिर उसके बाद 2010 की बात करें तो 60 प्रतिशत से ऊपर यह आंकड़ा पहुंच जाता है। फिर हम 2013 की बात करें तो लगभग 50 प्रतिशत आंकड़ा है। फिर उसके बाद 2015 की बात करें तो ये बयालीस तैंतालीस प्रतिशत है। फिर 2019 की बात करें तो ये लगभग चालीस इकतालीस प्रतिशत के आसपास है, ठीक। फिर लैटिन अमेरिका एवं कैरेबियाई देशों की हम बात करें, लैटिन अमेरिका और कैरेबियाई देशों में 2005 में 100 प्रतिशत के आसपास थी, फिर धीरे से और कम होती हुई दिखाई देती है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक, इस तरीके से धीरे धीरे कम हो रही है। फिर दक्षिण एशियाई देशों की हम बात करें तो दक्षिण एशियाई देशों में 120 के ऊपर यह आंकड़ा है, ठीक है। फिर धीरे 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 हर एक वर्ष में हमें कम होती हुई ये गरीबी दिखाई दे रही है। ऑलराइट, क्लियर है कहानी? तो ये हो गए विश्व बैंक के आंकड़े सन 2019, सॉरी हाँ 2019 में ये आंकड़े दिए थे, जिसमें उन्होंने 2005, 10, 13, 15 और 19 के आंकड़े बताए थे कि इन इन देशों के समूहों में इन इन वर्षों में इतनी गरीबी थी और कब कब कितनी गरीबी कम हुई।
क्लियर? चलिए, तो ये बात हो गई अपनी, और इसी के साथ हमने जाना कि विश्व में गरीबी किस तरीके से बनी हुई है। तो आज का सेशन यहीं पर खत्म होता है। मिलते हैं जल्दी ही इस चैप्टर के अगले टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। नोटिफिकेशन बेल आइकन को जल्दी से प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही नेक्स्ट वीडियो अपलोड होता है आप तक तुरंत इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए और आप उस सेशन को तुरंत ज्वाइन कर पाएँ। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीज़ें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स, फ्री नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं, सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेज हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेज आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। यानी कि किसी भी कोर्स को पढ़ने के लिए किसी भी तरीके के पेड सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत नहीं है। ऑल राइट, और मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.